जय हिंद दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है यूट्यूब के नंबर वन चैनल मोबाइल पे स्कूल। दोस्तों आज की इस वीडियो पे हमें 30 महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाला हूं जो कि आपके बोर्ड पेपर में सुबह टकराने वाला, यही क्वेश्चन आपके बोर्ड पेपर में आने वाला है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेमी है तो दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया है, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेमी है तो दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। तो यहाँ पे कैसे आप इसे लगाएंगे, देखिए भाई यहाँ पे क्या दिया है, एफ बराबर 10 सेमी दिया है, आपका जो फोकस दूरी ये दिया है आपका यहाँ पे 10 सेमी दिया है, और यहाँ पे आपका वक्रता त्रिज्या आपको आर का मान निकालना है। तो वक्रता त्रिज्या क्या होता है, यहाँ पे सूत्र क्या होता है, आर बराबर, आर बराबर क्या होता है, टू एफ। तो यहाँ पे आपका सूत्र हो गया। तो आप क्या करेंगे कि यहाँ पे ए आपके मान दिया है, यहाँ पे आर लिखेंगे और इसके बाद आप क्या लिखेंगे, यहाँ पे टू लिखेंगे गुणे और दस का मान, एफ का मान कितना दिया है दस, तो आपका कितना हो जाएगा आर बराबर आपका बीस। तो आपका जो आंसर क्या होगा यहाँ पे बीस सेमी। तो एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दस सेमी है और दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या क्या होगी आपका बीस सेमी हो जाएगा, आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या तीस सेमी है, इसकी फोकस दूरी होगी। देखिए भाई यहाँ पे क्या दिया है, वक्रता त्रिज्या आर का मान दिया है तीस सेमी। ठीक, अब यहाँ पे अवतल दर्पण पूछा गया, अवतल दर्पण कहा गया है तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा। अब इसके बाद क्या कहा गया है कि उसकी फोकस दूरी आपको ज्ञात करना है, एफ का मान आपको ज्ञात करना है, आपका एफ का मान ज्ञात करना है। तो सूत्र क्या हो जाएगा, एफ बराबर आर बटा टू। ठीक, अब इसके बाद यहाँ पे आर का मान कितना दिया है, आर का मान कितना दिया है, माइनस तीस दिया है, तो बटा आप टू कर दें तो आप जब काटेंगे क्या आ जाएगा, एफ बराबर माइनस पंद्रह। तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, आपका यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, आपका बी वाला, यहाँ पे ये बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है कितनी होती है भाई, यहाँ पे आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकेंड, आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है भाई, आपका ये वाला सही हो जाए तीन, यहाँ पे सी वाला। अब इसके बाद यहाँ पे दिया है निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड है, तो कांच जिसका अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है में में, में प्रकाश की चाल होगी, प्रकाश की चाल होगी। तो यहाँ पे देखिए भाई मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको लगाना है। ये प्रकाश की चाल बराबर क्या होता है, प्रकाश की चाल बराबर यहाँ पे क्या होता है, सूत्र हो जाएगा निर्वात में, ठीक है, यहाँ पे आपको लिखना है प्रकाश की चाल हो जाएगा। ठीक है, प्रकाश की चाल बराबर क्या होता है, निर्वात में, निर्वात यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हो जाएगा निर्वात, निर्वात में प्रकाश की चाल। ठीक है, आप यहाँ पे लिख लेना है और प्रकाश की चाल हो जाएगा बटा क्या होगा, कांच में, कांच का अपवर्तनांक, कांच का अपवर्तनांक आपको ऐसे लिख लेना है, अपवर्तनांक हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे दिया गया है प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल क्या है, यहाँ पे आपका निर्वात में प्रकाश की चाल कितना दिया है आपका, कितना दिया है आपका, यहाँ पे दिया है तीन गुणे दस घाटे आठ दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे दिया है अपवर्तनांक कितना दिया गया है, एक दशमलव पाँच दिया है, एक दशमलव पाँच दिया है। तो जब हम यहाँ पे इसको दशमलव हटाएंगे, ये जैसे मैं दशमलव दिया है, दशमलव हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा तीस हो जाएगा, तीस गुणे दस घाते आठ बटा पंद्रह हो जाएगा। ये क्योंकि दशमलव यहाँ नीचे लगा है तो ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पे जीरो बढ़ जाएगा, तो दशमलव हट जाएगा, ये दशमलव हट जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा तीस गुणे दस घाते आठ, यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा। अब जब हम इसे काट देंगे, ठीक है, जब इसे काटेंगे तो पंद्रह दूना पंद्रह का नाम पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, तो हमारा कितना आंसर आ जाएगा, हमारा कितना आंसर आ गया दो गुणे दस घाते आठ, दस घाते आठ हमारा ये आंसर आ जाएगा। फिर प्रकाश की चाल कितनी होगी आपका यहाँ पे हो जाएगा, आप आंसर मिला लीजिए कौन सा आंसर सही होगा यहाँ पे, तो आपका जो आंसर होगा दो गुणे दस घाते आठ, ठीक है, आपका यहाँ पे जीरो नहीं रहेगा, ठीक है, यहाँ पे ये रहेगा आपका, ये दशमलव नहीं रहेगा, ये ऐसे रहेगा, यहाँ पे जीरो नहीं रहेगा, ठीक है, आपका आंसर ये वाला हो जाएगा दस घाटे आठ मीटर प्रति सेकंड, आपका ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है, आपका यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका पांचवा नंबर क्वेश्चन दिया है, सामान्य स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है, सामान्य स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है, कितना दूर होता है भाई, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, यहाँ पे दिया है पच्चीस सेमी, पचास सेमी, सौ सेमी, अनंत तक। आपका जो ऑप्शन सही हो जाएगा आपका ये वाला सही हो जाएगा, डी वाला अनंत तक। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, यहाँ पे आपका छठवां नंबर क्वेश्चन दिया है, किसी चालक में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, दो सेकंड में, दो सेकंड में चालक से गुजरने वाले आवेश की मात्रा होगी। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, ठीक है। अब आपको इसे हल कैसे करना है, देखिए पहले आपको सूत्र याद होना चाहिए, ठीक है। सूत्र क्या होगा यहाँ पे, क्यू बराबर, क्यू बराबर आई इंटू टी, ये सूत्र होगा, ठीक। अब यहाँ पे आई से क्या होता है, आई से एम्पियर हो जाएगा, ठीक है, आई, आई से एम्पियर होता है। अब यहाँ से टी से क्या होता है, आपका समय होता है, टी से समय हो जाएगा, ठीक। अब आपको यहाँ पे सूत्र पे सिर्फ रख देना है, क्यू, क्यू बराबर क्या होता है, क्यू, यहाँ पे आई का मान दिया है एम्पियर, ठीक है, यहाँ पे दो एम्पियर दिया है। अब उसके बाद यहाँ पे दिया है सेकेंड, टी का मान दिया है टू, तो जब आप गुणा कर देंगे क्यू बराबर हो जाएगा कितना हो जाएगा चार। तो यहाँ देखिए मिलाइए, यहाँ पे चार कोई कहाँ कहीं है तो यह ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ए वाला चार कुलाम, ठीक है, आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा चार कुलाम। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक माइक्रो ओम का मान होता है, एक माइक्रो ओम का मान होता है कितना होता है आपका, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा दस घाते माइनस छः, आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला दस घाते माइनस छः ओम होता है। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, A I M P most important question है। तो आप लोग इसे क्या कर लीजिए, इसे याद कर लीजिएगा। प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़ों को पांच बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में संयोजित कर देते हैं। यदि संयोजक, संयोजन का तुल्य प्रतिरोध आर वन है तो आर बटा आर वन अनुपात का मान होगा। देखिए अगर आपके बोर्ड पेपर में ये क्वेश्चन दिख, दिख जाए, अगर ये लिखा रहा है आर बटा आर वन होगा तो आपका जो आंसर होगा ना भाई, आपका ये वाला आंसर सही हो जाएगा। यहाँ पे आपका जो आंसर होगा ये 25 हो जाएगा, ठीक है। तो ये अगर मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा कैसे कैसे होगा तो ये बहुत लंबा प्रोसेस है, तो इस-, इसलिए मैं आपको नहीं बताऊंगा। अगर आर अपान आर वन लिखा रहेगा तो आपका यहाँ पे 25 होगा, ठीक है। आप इसे याद कर लीजिए क्योंकि इसमें कोई अंक दिया नहीं है, तो आर दिया है, आर बटा आर वन दिया है तो आप समझ जाइए 25 होगा, ठीक, क्योंकि एक एक नंबर का क्वेश्चन पूछा था। यहाँ पे आपका नौवां नंबर क्वेश्चन दिया, यदि एक विद्युत बल्ब पर 12 वोल्ट एवं 30 वाट लिया है तो इसमें प्रवाहित होने वाली धारा होगी। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है 0.4 एम्पियर, दूसरा ऑप्शन दिया है 2.5 एम्पियर और तीसरा ऑप्शन दिया है 12 एम्पियर और चौथा ऑप्शन दिया है 360 एम्पियर। तो आपको कैसे इसे हल करना है, देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे दिया है एक विद्युत बल्ब पर 12 वोल्ट, 12 वोल्ट आपका यहाँ पे क्या दिया है, वी बराबर कितना दिया है 12 वोल्ट। अब इसके बाद यहाँ पे आपका ये दिया है एवं 30 वाट, 30 वाट P बराबर आपका 30 दिया है, P बराबर 30 वाट दिया है। अब इसके बाद आपको क्या निकला, इसमें प्रभावित होने वाली धारा I का मान आपको ज्ञात करना है, I का मान आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पे सूत्र क्या होता है, सूत्र क्या होता है, सूत्र क्या होता है आपका P, P बराबर V इंटू आई, आपका ये सूत्र हो गया। तो आपको क्या करना है, सिर्फ आपको सूत्र पे आपको रख देना है। तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे P बटा V, यहाँ पे V इधर आ जाएगा, ठीक है, आपका V इधर आ जाएगा बराबर I हो जाएगा। और यहाँ पे आपको सिर्फ सूत्र पे रख देना, यहाँ पे 30 दिया है, 30 बटा आपका 12 हो जाएगा, तो छः दूनी बारह, छः पंचे तीस। अब यहाँ पे जब आप इसमें भाग करेंगे तो हमारा कितना, कितना आ जाएगा 2.5। तो यहाँ पे देख मिलाइए कोई एम्पियर दिया है तो आपको एम्पियर में जब यहाँ पे चेंज करना होगा तो आप भाग कर देंगे तो आपका एम्पियर में आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला 2.5 एम्पियर, आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ टॉप 9 क्वेश्चन लेकर आया था, टॉप 30 क्वेश्चन बोले थे, पर यहाँ पे किसी कारण वजह से वीडियो नहीं बन पाया, मैं क्वेश्चन नहीं लिख पाया था, आधा आधा क्वेश्चन लिखा था, ये इसके बाद मैं नहीं लिख पाया हूँ, तो इसलिए सिर्फ 9 क्वेश्चन है। अगर आप इसे याद कर लेते तो आपका एक एक नंबर वाले जो क्वेश्चन आता है उसमें फंसेगा, ठीक है भाई। तो बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।